Hello everyone, I am Krishna back with my new video for standard 9th physics. हम लोग चैप्टर Motion पढ़ रहे थे और आज उसमें Rest and Motion समझने वाले हैं। तो ये दो टर्म्स Rest और Motion, इनको स्टार्ट करने से पहले हम तीन बेसिक टर्म्स को समझेंगे, रेफरेंस फ्रेम, रेफरेंस पॉइंट या रेफरेंस ऑब्जेक्ट, और तीसरा टाइम का इंपॉर्टेंस। इस तीनों को समझने के लिए मैं एक एग्जाम्पल कंसिडर कर रहा हूं। इस एग्जाम्पल में ये रोड मैंने बना रखा है और यहां एक कार है। इस कार के अंदर दो पैसेंजर्स हैं या दो पर्सन्स हैं जिनका नाम दे रखा है मैंने person A and person B, और वहीं रोड के किनारे एक थर्ड पर्सन खड़ा है जिसका नाम दे रखा है मैंने पर्सन सी। तो अगर सी इस कार को ऑब्जर्व करे या इन दोनों आदमी को ऑब्जर्व करे तो for C both the persons are changing their position, but अगर मैं ए के रिस्पेक्ट में बात करूं तो ए के लिए बी का कोई भी पोजीशन चेंज नहीं हो रहा, बट ए के लिए सी का पोजीशन चेंज हो रहा है। तो ए के लिए बी का पोजीशन इसलिए नहीं चेंज हो रहा क्योंकि जब वो अपने फ्रेम के अंदर यानी कार के फ्रेम के अंदर से बात करेगा तो for him the person B वो Rest पे है, यानी वो उसके साथ बैठा है। बट जब वो अपना फ्रेम पूरे रोड को कंसिडर करेगा तब उसके लिए पर्सन सी खुद बैकवर्ड डायरेक्शन में जाता हुआ दिखेगा। तो फ्रेम का मतलब क्या है कि जिस सराउंडिंग या जिस व्यू से मैं अपने ऑब्जर्वेशंस को डिस्क्राइब कर रहा हूं, ओके, एंड वही रेफरेंस पॉइंट या रेफरेंस ऑब्जेक्ट का मतलब जैसे फॉर ए बी जो है एक रेफरेंस ऑब्जेक्ट की तरह एक्ट कर सकते हैं। अब यहां टाइम का इंपॉर्टेंस समझने के लिए मैं एक दूसरा एग्जाम्पल कंसिडर कर रहा हूं। तो इस एग्जाम्पल में हम इसे कुछ ऐसा समझेंगे। एक बार मैंने और मेरे दोस्त ने सुपरमैन से शर्त लगाया। शर्त ये था कि हमने एक थाउजेंड मीटर का ट्रैक डिसाइड किया और देखना ये था कि कौन पहले उसे थाउजेंड मीटर को कवर करता है। तो एज यूजुअल सुपरमैन तो सुपरमैन है, he started running with 500 metre per second. मैं जो एक नॉर्मल ह्यूमन था तो वो 10 मीटर पर सेकंड से मैंने रन किया, और जो मेरा फ्रेंड है he started running with 5 metre per second. लेकिन आफ्टर 5 सेकेंड्स ही स्टॉप्ड।
जैसे ही पाँच सेकंड्स खत्म हुए, मेरा दोस्त वहीं पे रुक गया, वो सोचा सुपरमैन से क्या रेस लगाऊँ। तो खैर, ये जो भी बातें हैं, अब इसे हम एक ग्राफ पे समझते हैं। तो अगर देखा जाए तो सुपरमैन जो है 500 मीटर पर सेकंड के स्पीड से दौड़ा, यानी इस रफ्तार से वो दो सेकंड के अंदर इस पूरे रेस को कंप्लीट कर लेगा and he will reach the finish line. लेकिन मुझे इस रेस को फिनिश करने में 10 सेकंड्स का टाइम लगने वाला है और मेरा फ्रेंड वो तो रेस कंप्लीट ही नहीं किया। सॉरी सॉरी मुझे with the speed of 10 metre per second मुझे 100 सेकंड्स का टाइम लगेगा एंड मेरे फ्रेंड ने पाँच सेकंड पे ही स्टॉप कर दिया। इस चीज को अगर हम एक ग्राफ पे देखें तो हमें कुछ ऐसा दिखेगा। सबसे पहले मैं सुपरमैन के Motion को डिस्क्राइब करता हूं। तो सुपरमैन जो कि 500 मीटर पर सेकंड से दौड़ रहा था, उसे बस रेस फिनिश करने के लिए दो सेकंड का टाइम लगा, यानी वो दो सेकंड के टाइम में हजार मीटर डिस्टेंस वो ट्रैवल किया। यानी अगर मैं उसे डिस्टेंस और टाइम के ग्राफ पे इस बात को प्लॉट करूं तो कुछ ऐसा दिखने वाला है। दो सेकंड्स, यानी दो सेकंड के टाइम में he has reach thousand metre mark. So उसका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। मैं जो कि इस रेस को 100 सेकंड्स में कंप्लीट किया, यानी 100 सेकंड में मैं 1000 मीटर के मार्क पे पहुंचा था। तो फॉर मी ये ग्राफ कुछ इस तरह का दिखेगा। एंड मेरे फ्रेंड के लिए अगर मैं बात करूं जो कि पाँच सेकंड पे ही रुक गया, तो उसके लिए ग्राफ कुछ ऐसा दिखेगा कि वो पाँच सेकंड में बस 25 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल किया। तो here is five second and here is 25 metre. तो जब मैं उसके लिए प्लॉट करूंगा तो वो कुछ ऐसा दिखा। एंड उसके बाद वो आगे बढ़ा ही नहीं, यानी वो रुका रह गया अपनी ही पोजीशन पे। तो रुका रह गया यानी टाइम तो बदलता रहा, बट वो 25 मीटर के ही डिस्टेंस पे रह गया।
यानी for him it is like a straight line. तो यहाँ समझने वाली बात यह है कि ठीक है मैं हार गया और सुपरमैन जीत गया, बट क्या सुपरमैन ऐसा तो नहीं है कि इंस्टेंटली जैसे ही रेस स्टार्ट हुआ और उसने रेस खत्म कर दिया। उसे भी दो सेकंड का टाइम लगा, भले ही वो बहुत स्पीड 500 मीटर पर सेकंड से रन किया, बट उसे भी दो सेकंड का टाइम लगा, यानी उसके लिए भी टाइम जो है यहाँ से यहाँ तक टाइम में चेंज आया है। चूँकि मैं नॉर्मल ह्यूमन था तो मेरे लिए टाइम जीरो से हंड्रेड सेकंड तक, यानी मैं, मैं सौ सेकंड में यहाँ से यहाँ तक का ये गैप मैंने ट्रैवल किया। तो यहाँ टाइम का इंपॉर्टेंस क्या था कि सुपरमैन ठीक है वो बहुत फास्ट दौड़ा, बट उसे भी टाइम चाहिए था, यानी अगर टाइम में चेंज होगा तभी पोजीशन में चेंज हुआ। अगर टाइम चेंज नहीं होता या फिर टाइम अगर एक ही, जब एक सेकंड में बीता होगा तो सुपरमैन भी उस समय हाफ ऑफ the distance यानी 500 मीटर पहुँचा होगा। यानी समय बदलेगा तो ही पोजीशन बदलेगा। ओके, तो यहाँ तक I think reference frame, reference point and time, इन तीनों का इंपॉर्टेंस समझ में आ गया होगा। तो इस बेसिस पे अगर मैं Rest को डिफाइन करूँ तो Rest को डिफाइन करने से पहले मैं एक बात बता दूँ कि आपको कई जगह यहाँ पे जैसे ब्लैंक्स दिखेंगे, इन ब्लैंक्स को मैंने एज अ फोटो अपलोड कर रखा है ताकि उन ब्लैंक्स को आप अपने असाइनमेंट्स के तौर पर या एक्सरसाइज के तौर पर इसे फिल कर सकें। Okay, coming to our term rest. तो Rest क्या है कि when there is no change in position, जब पोजीशन में कोई चेंज ना आए with respect to any reference object and time, तब उस सिचुएशन या उस स्टेट ऑफ ऑब्जेक्ट को हम Rest कहेंगे। यानी when there is no change in position of any object with respect to any reference object और फ्रेम एंड टाइम, तो उस स्टेट ऑफ ऑब्जेक्ट को हम Rest कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एक ट्री को रोड साइड में खड़े एक ट्री को कंसिडर करूँ तो ट्री टाइम चाहे कितना भी बदलता रहे, सुबह से रात हो जाती है, रात से अगला सुबह, सुबह से फिर रात, but there is no change in the position of tree, तो we can say that the tree is at rest. वहीं अब अगर मैं Motion को डिफाइन करूँ तो Motion क्या है कि when there is change in position of any object with respect to any reference object and time, then that state of motion is known as motion. तो I think आपको यहाँ तक दो इंपॉर्टेंट टर्म्स Rest और Motion समझ में आ गया होगा। मैं अपने अगली वीडियो में डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, इन सब चीज़ों पे बात करूँगा। तब तक के लिए thank you.